नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं बिहार की अब तक की बड़ी खबरों को। covid19 की स्थिति जानने WHO की टीम पहुंची Patna. covid19 की स्थिति जानने के लिए WHO की टीम Patna पहुंच चुकी है। WHO की टीम ने बिहार में स्वास्थ्य सेवाओं का जायजा लिया है। WHO की टीम से दो सदस्य शामिल है। मिली जानकारी के अनुसार डॉक्टर उज्जवल प्रसाद सिन्हा के नेतृत्व में WHO की टीम ने Patna के covid19 अस्पतालों का निरीक्षण किया है। पीएमसीएच में covid19 वार्ड में दी जा रही मेडिकल सर्विस की जानकारी ली है। WHO की टीम ने covid19 अस्पताल में बेड, ऑक्सीजन, वेंटिलेटर और डॉक्टरों की ड्यूटी चार्ज को लेकर जानकारी ली है। पीएमसीएच में WHO की टीम की विजिट के बाद अधीक्षक डॉक्टर विमल कारक ने बताया है कि टीम ने पाया है कि 10 बेड पर वेंटिलेटर और 108 पर ऑक्सीजन की व्यवस्था है और पीएमसीएच में 24 घंटे डॉक्टर के साथ साथ पैरामेडिकल स्टाफ ड्यूटी कर रहे हैं। हालांकि पिछले महीने सेंटर टीम भी बिहार में covid19 की स्थिति का जायजा लेने पहुंची थी। Lockdown की अवधि में सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक खुलेंगे दुकान। बिहार में एक एक बिहार में एक बार फिर से Lockdown की घोषणा कर दी गई है, जिसके बाद राजधानी Patna में सुबह 10 बजे से लेकर शाम 6 बजे तक दुकान खोलने की अनुमति दी गई है, जबकि सब्जी मंडी और फल मंडी को खुलने के और बंद होने की टाइमिंग अलग रखी गई है। डीएम कुमार रवि के आदेश के बाद अब सब्जी और फल मंडी सुबह 6 बजे से 10 बजे तक और शाम में 3 बजे से लेकर के 7 बजे तक खुली रहेंगी। इसके साथ ही covid19 के बढ़ते मामलों को देखते हुए जिला प्रशासन ने कहा है कि लोग अपने नजदीकी दुकान से सामानों की खरीद करें। इसके साथ ही बिना काम के बाहर ना निकले। Patna में ज्यादातर दुकानों को खोलने का निर्देश दिया गया है, लेकिन शॉपिंग मॉल की दुकान पर पाबंदी रहेगी और इसके साथ ही रेस्टोरेंट, होटल और ढाबा भी खोलने की इजाजत दी गई है, लेकिन वहां पर बैठने को लेकर अभी भी पाबंदी जारी रहेगी। बिहार चुनाव में प्रचार को लेकर ElectionCommission जारी करेगा गाइडलाइन। बिहार में इस साल के आखिरी में होने वाले विधानसभा के चुनाव को लेकर सभी प्रमुख सियासी दलों ने तैयारी तेज कर दी है। हालांकि covid19 के बढ़ते मामलों को देखते हुए कई पार्टियों ने चुनाव टालने की अपील की थी, चुनाव आयोग से भी की थी, मगर इसके बावजूद चुनाव आयोग की तरफ से स्पष्ट कर दिया गया है कि बिहार चुनाव अपने समय पर ही आयोजित होगी। इतना ही नहीं, चुनाव आयोग ने covid19 के बीच होने जा रहे विधानसभा चुनाव में प्रचार अभियान के लिए दिशा निर्देश जारी कर दिया है। चुनाव आयोग ने बताया है कि अगले कुछ दिनों में जारी होने वाले दिशा निर्देश राजनीतिक दलों से प्राप्त कर आधारित होंगे। अधिकारियों ने लोगों को covid19 से रोकने के लिए साथ ही साथ मास्क लगाने और दूसरे एहतियाती उपाय रखने का निर्देश भी दिया है। बिहार में covid19 से अब तक 1 लाख से ज्यादा लोग संक्रमित पाए जा चुके हैं। चुनाव आयोग ने पिछले महीने राजनीतिक दलों से अपने विचार और सुझाव भेजने को कहा था, जिसे covid19 के दौरान उम्मीदवारों और राजनीतिक दलों के चुनाव प्रचार मुहिम के लिए जरूरी दिशा निर्देश तय किए जा सके। मैट्रिक का फॉर्म भरने की आज से हुई शुरुआत। मैट्रिक का फॉर्म भरने की प्रक्रिया आज से शुरू हो गई है। बिहार बोर्ड के निर्देशानुसार मैट्रिक परीक्षा 2021 के लिए फॉर्म भरने की प्रक्रिया शुरू करवा दी गई है। सूचना के मुताबिक फॉर्म आज से स्कूल द्वारा ऑनलाइन भरा जाएगा। वहीं इंटरमीडिएट परीक्षा 2021 के लिए फॉर्म भरने की तारीख 19 अगस्त से 28 अगस्त तक तय की गई है। गौर करने की बात यह है कि मैट्रिक परीक्षा के लिए सामान्य कोटे से 830 रुपए और आरक्षित कोटे से 730 रुपए लिए जाएंगे, जो इसके बाद आज से मैट्रिक का फॉर्म भरवाया जा रहा है। सभी अभ्यर्थियों से बिहार बोर्ड की आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर फॉर्म भरने की अपील की गई है। ज्ञात हो, ऑनलाइन परीक्षा फॉर्म से विद्यार्थियों का मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी और आधार नंबर मांगा जाएगा, लेकिन यह तीनों चीजें अनिवार्य नहीं होंगी। यह इंटर के लिए नियमित और स्वतंत्र कोटि के लिए परीक्षा शुल्क बारह सौ रुपए तय किए गए हैं। आज Bihari Birthday Special में हम बात करेंगे DalerMehndi की। मशहूर संगीतकार DalerMehndi का आज जन्मदिन है। उनका जन्म 18 अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ को बिहार की राजधानी Patna में हुआ था। बचपन से ही DalerMehndi को गाने का बहुत शौक था, इसलिए उन्हें पाँच साल की आयु से ही गायन कला को सीखना शुरू कर दिया था। DalerMehndi भारत में बॉलीवुड में जाने माने हस्ती है। इनका असली नाम दलेर सिंह है, लेकिन संगीत की दुनिया में इनको DalerMehndi के नाम से जाना जाता है। DalerMehndi एक भारतीय गायक, संगीत लेखक और फिर म्यूजिक निर्माता भी है। DalerMehndi का नाता ऐसे परिवार से है जहां पर हमेशा से गायकों की भरमार रही है। DalerMehndi ने अपनी बुलंद आवाज के सहारे भंगड़ा संगीत को दुनिया भर में लोकप्रिय बनाया है। इसके साथ ही DalerMehndi ने भारत में बॉलीवुड संगीत के अलावा पॉप संगीत उद्योग की स्थापना भी कर डाली है और इसका पूरा श्रेय भी DalerMehndi को ही दिया जाता है। बिहटा में covid19 मरीजों के लिए सात दिन में तैयार होगा 500 बेड का अस्पताल। बिहार में covid19 के लगातार बढ़ रहे मामलों को देखते हुए संक्रमितों के इलाज के लिए अतिरिक्त बेड की सुविधा मुहैया करवाई जा रही है। इसी क्रम में Patna के बिहटा में 500 बेड का अस्पताल जल्द ही तैयार हो रहा है। एक सप्ताह के अंदर इस अस्पताल में covid19 मरीजों को इलाज की सुविधा मुहैया करवाई जाने लगेगी, जिसके बाद स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव प्रत्यय अमृत ने कही है। प्रत्यय अमृत ने यह भी बताया है कि बिहटा स्थित कर्मचारी बीमा निगम अस्पताल का निरीक्षण किया गया है। जानकारी के अनुसार इस मौके पर डिफेंस रिसर्च और डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन के वरीय अधिकारी भी मौजूद दिखे थे। खबरों की माने तो स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव ने अस्पताल ईएसआई अस्पताल के हर विभाग और बोर्ड का निरीक्षण कर वहां उपलब्ध स्वास्थ्य संबंधी सुविधाओं की जानकारी भी ली है। बिहार में बाढ़ से अब तक सोलह जिले के इक्यासी लाख से ज्यादा लोग हैं प्रभावित। बिहार में बाढ़ ने सबकी परेशानी बढ़ा रखी है। आपदा विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार बाढ़ की चपेट में बारह हजार अतिरिक्त लोग आ चुके हैं, जिसके बाद अब बाढ़ से प्रभावित लोगों की संख्या इक्यासी लाख छप्पन हजार से अधिक हो गई है। बिहार में सोलह जिले के एक सौ तीस प्रखंड के तेरह सौ ग्यारह पंचायत बाढ़ से प्रभावित हैं। आपदा प्रबंधन विभाग के अपर सचिव रामचंद्र डू ने इस बात की जानकारी दी है। उन्होंने कहा है कि कई क्षेत्र में बाढ़ का पानी काफी कम हुआ है, इस कारण अब सामुदायिक किचन की संख्या घटकर छह सौ तिरपन हो गई है। वहीं हर दिन पांच लाख तीस हजार लोगों का भोजन करवाया जा रहा है। वहीं अब तक दस राहत शिविर भी चलाए जा रहे हैं, जहां पर बारह हजार लोग रह रहे हैं। उन्होंने आगे यह भी बताया कि बाढ़ प्रभावित आठ लाख तैंतालीस हजार परिवार के खाते में छह छह हजार रुपए की राशि भेजी जा चुकी है। इसके साथ ही प्रभावित लोगों के बीच अब तक तीन लाख सोलह हजार पॉलिथीन शीट्स का वितरण भी किया गया है। बिहार के सात जिले के लोग covid19 का सामना करने के लिए एंटीबॉडी विकसित करने में हैं आगे। बिहार में धीरे धीरे covid19 की चपेट में बड़ी संख्या में लगातार लोग आ रहे हैं। हालांकि सरकार की तरफ से जांच की संख्या भी बढ़ाई गई है, मगर फिर भी संक्रमितों के आंकड़े में लगातार बढ़ावा देखा जा रहा है। हालांकि बिहार में धीरे धीरे लोगों में covid19 का सामना करने के लिए एंटीबॉडी विकसित होने लगा है। यह खुलासा पूरे देश में किए गए सीरो सर्वे में हुआ है। देश के छियासठ जिले में नए सर्वे में सात जिले बिहार के भी है, जिसमें Patna, वैशाली, भोजपुर, मुजफ्फरपुर, समस्तीपुर, कटिहार और भागलपुर में यह सर्वे किया गया है। ऐसे में सबसे ज्यादा राज्य में इन सात जिलों में औसतन अठारह दशमलव पांच एक प्रतिशत आबादी में covid19 के विरुद्ध एंटीबॉडी विकसित हो गई है। इसमें सबसे ज्यादा समस्तीपुर में सत्ताईस दशमलव आठ प्रतिशत, भोजपुर में इक्कीस प्रतिशत, वैशाली में उन्नीस दशमलव सात प्रतिशत, Patna में अठारह दशमलव आठ शून्य प्रतिशत, भागलपुर में अठारह दशमलव छह शून्य प्रतिशत, मुजफ्फरपुर में सोलह दशमलव आठ शून्य प्रतिशत और सबसे कम कटिहार के नौ प्रतिशत आबादी में covid19 का सामना करने के लिए एंटीबॉडी विकसित हो गई है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, covid19 संक्रमण के बढ़ते मामलों को देखते हुए सीरोलॉजिकल सर्वे किया गया था। गंगा नदी GandhiGhat में लाल निशान से छह सेंटीमीटर ऊपर, गंगा और पुनपुन नदी लाल निशान से ऊपर बह रही है। Patna के GandhiGhat पर गंगा का जलस्तर लाल निशान से छह सेंटीमीटर ऊपर दर्ज किया गया है। पुनपुन का जलस्तर श्रीपालपुर घाट पर इक्यावन सेंटीमीटर लाल निशान के ऊपर। गंगा का पानी पूरी तरीके से ऊपर बहता दिखाई दे रहा है। इस कारण मॉर्निंग वॉक करने वालों लोगों को भी आवागमन पूरी तरीके से बंद हो गई है। जिला प्रशासन ने एयर इंडिया को भी सतर्क कर दिया है। साथ ही इसके लिए मंगलवार की सुबह तक इलाहाबाद में गंगा और छपरा में घाघरा के जलस्तर में वृद्धि नहीं होती देखी गई है। वहीं Patna में बुधवार की सुबह से जलस्तर में कमी आनी शुरू होने की उम्मीद जताई गई है। जानकारी के अनुसार सोमवार को पुनपुन नदी का जलस्तर पालमेरगंज घाट पर चौरानवे दशमलव दो पांच मीटर, किंजल घाट पर चौसठ दशमलव तीन नौ मीटर और श्रीपालपुर घाट पर इक्यावन दशमलव एक एक मीटर मापा गया है। पालमेरगंज घाट पर लाल निशान से पानी संतावन दशमलव पाँच शून्य मीटर ऊपर है। वहीं किंजल घाट पर पैंसठ मीटर और श्रीपालपुर घाट पर पचास दशमलव छह शून्य मीटर ऊपर दर्ज किया गया है। Sushant Singh Rajput के मामले में उनके चचेरे भाई नीरज बबलू ने किया नया दावा। Sushant Singh Rajput के मामले में भाजपा नेता नीरज बबलू ने नया दावा किया है, जिसके तहत उन्होंने कहा है कि गवाहों को भड़काने की कोशिश की जा रही है और उन्हें चुप करवाने की पूरी साजिश रची जा रही है। मुंबई पुलिस ने कोई सुरक्षा मुहैया उन्हें नहीं करवाई है। इसके साथ ही उन्होंने आगे यह भी कहा है कि जिस तरह से चीजें सामने आ रही है उसे गवाहों की जान सुरक्षित नहीं है और ऐसे में हम मांग करते हैं कि गवाहों को पुलिस सुरक्षा दे। आपको बता दें, भाजपा एमएलए नीरज कुमार बबलू और उनकी पत्नी नूतन सिंह ने Sushant Singh Rajput के मामले को लेकर सीबीआई जांच की मांग को रखते हुए चिराग पासवान से बीते दिन मुलाकात भी की थी। उन्होंने Sushant Singh Rajput को लेकर सीबीआई जांच की मांग के लिए चिराग पासवान का आभार भी व्यक्त किया था। भाजपा ने एक बार फिर से मुख्यमंत्री Nitish Kumar पर जताया भरोसा। बिहार भाजपा प्रभारी भूपेंद्र यादव ने इस बात की जानकारी दी है। इसके साथ ही यह भी कहा है कि विधानसभा चुनाव में एनडीए Nitish Kumar के नेतृत्व में और काबिलियत पर पूरा भरोसा रखती है। एनडीए के हर स्तर पर पहले ही इसे स्पष्ट कर दिया जा चुका है कि आगामी विधानसभा चुनाव मुख्यमंत्री Nitish Kumar के नेतृत्व में ही होगा। वहीं भाजपा गठबंधन धर्म निभाना जानती है। उन्होंने कहा है कि बिहार विधानसभा चुनाव समय पर हो, भाजपा इसके पक्ष में है। पार्टी ने अपनी राय से चुनाव आयोग को भी अवगत करा दिया है। उन्होंने दावा किया है कि एनडीए पूर्ण सहमत से फिर सरकार बनाएगी। बिहार की जनता सरकार के काम से खुश है। भूपेंद्र ने Nitish Kumar के काम की तारीफ भी की और कहा कि covid19 और बाढ़ पर Nitish Kumar के कुशल प्रबंधन को पूरा देश देख रहा है। यहाँ कई राज्यों से बेहतर काम हुआ है। प्रवासी मजदूरों को लेकर भी बिहार में अच्छा काम हुआ है। हमें उम्मीद है कि जनता एक बार फिर से मुख्यमंत्री Nitish Kumar पर अपना भरोसा दिखाएगी। नैवेद्यम की बुकिंग आज से हुई शुरू। covid19 के इस माहौल में बिहार में Lockdown की अवधि को बढ़ा दिया गया है, जिसके तहत अब सभी धार्मिक स्थल एक बार फिर से बंद करने का आदेश जारी कर दिया गया है। भले ही महावीर मंदिर का पट श्रद्धालुओं के लिए बंद करवा दिया गया हो, मगर सभी श्रद्धालुओं के लिए अच्छी खबर है। श्रद्धालुओं के लिए आज से नैवेद्यम का काउंटर खोल दिया जाएगा, जहां से श्रद्धालु लड्डू को ऑनलाइन बुकिंग करवा सकेंगे और एक बार फिर से इसका स्वाद चख सकेंगे। सरकार की नीतियों का पालन करते हुए महावीर मंदिर अगले आदेश तक हालांकि बंद रहेगा, लेकिन अनलॉक में जिस प्रकार दुकानें खुली हुई हैं उसी प्रकार लड्डू का काउंटर खोला जाएगा। आज से श्रद्धालु लड्डू के साथ साथ अर्पितम लड्डू भी खरीद सकेंगे। अर्पितम लड्डू महावीर जी को चढ़ाए जाने वाला प्रसाद है। इसके साथ ही महावीर मंदिर ने नैवेद्यम लड्डू ऑनलाइन बुकिंग और होम डिलीवरी भी शुरू कर दी है। इसके साथ ही होम डिलीवरी के लिए कम से कम एक किलो लड्डू के मूल्य के बराबर में राशि देनी होगी, जिसके लिए सभी लोग nine three three four four six eight four zero zero पर संपर्क करके लड्डू मंगवा सकते हैं। खेतीबाड़ी में भी अब हाथ आजमाएंगी आंगनबाड़ी सेविकाएं। बिहार के आंगनबाड़ी केंद्रों में काम करने वाली सेविकाएं अब खेती का गुर भी सीखने वाली है। खेतीबाड़ी की तकनीक सीखने के बाद सरकार इन सेविकाओं को कुपोषण से चल रही जदोजहद में अगली कतार में खड़ा करेगी और केंद्रों पर यह सेविका और पोषण युक्त सब्जी की ही खेती करेंगे। इतना ही नहीं, महिलाओं में कुपोषण दूर करने के लिए उन्हें यह सब्जियां भी दी जाएंगी। सेविकाओं की खेती की जानकारी देने के लिए हर जिले में ग्यारह मास्टर ट्रेनरों को ट्रेनिंग बिहार कृषि विश्वविद्यालय ने शुरू कर दी है। तीन दिनों की ट्रेनिंग के बाद यह सभी मास्टर ट्रेनर अपने अपने जिले में सेविकाओं की खेती की जानकारी देंगे। ट्रेनिंग का कार्यक्रम पूरा किया जा चुका है, जिसके बाद आईसीडीएस निदेशालय अपनी क्यारी अपनी थाली योजना को बड़े पैमाने पर विस्तार करेगी। राज्य सरकार ने covid19 को दूर करने के लिए कुपोषण से दूर भगाने के लिए इस मुहिम को शुरू की है। जदयू को घेरने के लिए कांग्रेस आई मैदान में। आगामी विधानसभा चुनाव को ध्यान में रखते हुए जदयू और कांग्रेस आमने सामने आ गई है। covid19 की वजह से विपक्षी पार्टियां चुनाव टालने की मांग कर रही थी, लेकिन अब सभी दल चुनावी तैयारियों में नजर आ रही है। देश की सबसे पुरानी पार्टी कांग्रेस भी चुनाव को लेकर पूरी तैयारी में जुट गई है। अगस्त के अंत तक कांग्रेस बिहार क्रांति महासम्मेलन की शुरुआत भी करने वाली है। इस महासम्मेलन में वर्चुअल माध्यम से सभी को जोड़ा जाएगा, जिसमें पार्टी के तमाम वरिष्ठ नेता जुड़ने वाले हैं। जानकारी के अनुसार क्रांति महासम्मेलन तीस अगस्त तक आयोजन होगा और यह महासम्मेलन कई दिनों तक चलेगा, जिसमें हर दिन दो बजे मीटिंग का आयोजन करवाया जाएगा। अंतिम दिन राहुल गांधी मीटिंग में शामिल होंगे और वहीं कांग्रेस इस मीटिंग का एक ही लक्ष्य रखी है, जिसमें मीटिंग में कम से कम दस हजार लोगों को वर्चुअल माध्यम से जोड़ा जाएगा। हर दिन महासम्मेलन में पार्टी के केंद्रीय लेवल के दो नेता शामिल होंगे और अपने कार्यकर्ताओं और नेताओं को पार्टी नीतियों के बारे में अवगत करवाएंगे और साथ ही बिहार सरकार की बाढ़ और covid19 में लापरवाही बरतने और मोदी सरकार की नाकामियों से अवगत करवाएंगे। भारत में covid19 प्रभावितों की संख्या पहुंची सत्ताईस लाख के पार। भारत में covid19 प्रभावितों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार बीते चौबीस घंटे में पचपन हजार उनासी नए मामलों की पुष्टि की गई है, जिसके बाद कुल मिलाकर सत्ताईस लाख तीन हजार पाँच सौ सत्रह covid19 संक्रमित हो चुके हैं। वहीं बीते चौबीस घंटे में आठ सौ अस्सी लोगों की जान जा चुकी है, जिसके बाद इक्यावन हजार पच्चीस लोगों की जान अब तक इससे जा चुकी है। भारत में मामले इतनी तेजी से बढ़ रहे हैं कि बीते सात दिन में चार लाख इकतीस हजार नौ सौ तिरासी नए मामलों की पुष्टि की गई है, जिसके बाद भारत यूएस और ब्राजील से भी आगे निकल गया। वहीं प्रभावित राज्यों की बात करें तो महाराष्ट्र की हालत सबसे ज्यादा खराब। महाराष्ट्र में अब तक कुल मिलाकर छह लाख चार हजार तीन सौ अंठावन मामलों की पुष्टि की जा चुकी है। वहीं तमिलनाडु में तीन लाख तैंतालीस हजार नौ सौ पैंतालीस मामलों की, आंध्र प्रदेश में दो लाख छियानवे हजार छह सौ नौ मामलों की, कर्नाटक में दो लाख तैंतीस हजार दो सौ अड़तीस मामलों की, उत्तर प्रदेश में एक लाख अंठावन हजार दो सौ सोलह मामलों की पुष्टि की जा चुकी है। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार बिहार सरकार का छह सितंबर तक Lockdown का फैसला कितना सही है? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। बिहार की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।